अभी मैं कुछ दिन पहले ओपोजिशन पार्टी के लीडर्स के साथ गया और अब हम कॉंग्रिस पार्टी के जो सीनिय लीडर्स हैं उनके साथ गये राश्टरपती से हमने कहा कि यह जो कानून बनाए गए हैं यह किसान विरोधी कानून है और इससे किसानों का जबरदस्ट नुकसान होने वाला है मजदूरों का किसानों का सरकार ने कहा था कि यह कानून किसान के फाइदे के हैं और देश को दिख रहा है कि किसान कानून के खिलाब खड़ा हुआ है और मैं प्रधान मंत्री जी से कहना चाहता हूं कि ये किसान हटेगा नहीं प्रधान मंत्री को ये नहीं सोचना चाहिए कि किसान और मजदूर घर चले जाएंगे नहीं जाएंगे जब तक ये कानून वापिस नहीं लिया जाएगा जॉइंट सेशन कीजिए और कानून को एक दम वापिस लीजिए क्योंकि किसान वापिस नहीं जाने वाला है और हम सब विपक्ष की सब पार्टियां किसानों के साथ, मजदूरों के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे जिस प्रकार से ये कानून पास किया गए वो भी बिल्कुल गलत था बिना डिबेट किये, बिना किसानों से चच्चा किये बिना मजदूरों से पूछे, ये कानून ऊपर से थोप दिये गए और इन कानूनों को हटाना ही पड़ेगा, विद्रोग करना ही पड़ेगा हम तीन लोग राश्टरपती के पास गए हैं बढ़ हम करोणों सिग्निचर्ज लेके गए हम किसान की आवाज राश्टरपती जी को तक ले गए सर्दी का मौसम है और पूरा देश देख रहा है कि किसान दुख में हैं गर्ब में हैं और मर भी रहे रहे हैं प्रधान मंत्री को सुनना ही पड़ेगा और मैं अड़वांस में चीज बोल देता हूँ मैंने कोरोना के बारे में बोला था कि नुकसान होने जा रहा है उस समय किसी ने नहीं बात सुने और आज मैं फिर से बोल रहा हूँ किसान के सामने मजदूर के सामने कोई भी शक्ति नहीं खड़ी हो सकती है अगर प्रधान मंत्री जी ने कानून वापिस नहीं लिए सिर्फ बीजेपी को नहीं सिर्फ आरेसेस को नहीं देश को नुकसान होने जा रहा है बीजेपी नरेंद्र मोदिजी का एक लक्ष है और वह किसान समझ गया है मजदूर समझ गया है लक्ष है कि उनके आस-पास जो दो तीन चार बड़े क्रोनी कैपिटल संद्व है उनके लिए पैसे बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी करते हैं जो भी नरेंद्र एक कहते हैं को ने किसान खड़े हो जाएंगे मसदूर को आतंगवादी एक दिन अगर मोहन भगवत कड़ें तो कहेंगे यह आतंगवादी मतलब जो भी नरेंद्र मोधी जी से सटालेनी को कोशिश करेंगा वो अतंखवादी और नरेंद्रमोधी किसके लिए काम कर रहे हैं वो मैंने आपको बता दिया उनके दो-तीन आस-पास के करोणी capitalist हैं जिनको वो पूरा हिंदुस्तान पूरा पूरा हिंदुस्तान पकड़ा रहे हैं यह रियालिटी है तिरहCU पूराDu के, कि throwing डियूअल सुतान आस यह रिंदीकर्ण वा लिए में यह रिनी और करना यह eğна, चुछ पर आस बहिद घखा स Toutआपको में आस चाहाँ पक बतार अपकूरा थ pea क्योटूरा प्रबदेस्ट झा रहे हैं रहें को आपकोण is that if you destroy this system, these millions of people will have nothing to do, they will not be able to feed themselves, and you will create massive destruction, massive pain in the country. Why is the prime minister doing this? It is a very simple calculation. The prime minister is doing this because he wants to help two or three business people, he does not care what happens to this he will construct whatever narrative he has to construct to make sure that the wealth transfer that is taking place to three of our people continues he will call people terrorists he will call people anti-nationals he will call people criminals he will do whatever he has to do to transfer the wealth from these people the backbone of this country to वह भो बढ़ प्र फव दो ड्यक्रोप्तेट काम्स अँव जनी आपस्पारर प्रजा कर अवडिए इस्न, इन इंजे लिए इस्टाउर इस्टाइव थ्र आट्रिट्टर्ट विल टीकुल्टेश इंजे रेकरोना थिल एष्यूम रूनर इस कि अछ फर्ट ए इन इंजे चेर मंगरी, when I suggested to the Prime Minister that do not do this in a centralized way, give power to the Chief Ministers, he didn't do it. He caused thousands and thousands of people to die because he didn't do it. And then afterwards, after I said it in the press conference, he did it. So the point is, you have an incompetent man who is controlled by certain other people. This is what India has to understand, this is what all youngsters have to understand. You have an incompetent man who doesn't understand anything, running a system on the behalf of three or four other people, who understand everything. And their aim is to take huge amounts of money from the poor people of India and put it in their pockets. And that is what we are fighting. And frankly, it doesn't matter what you think right now. Because all of you will face this. There is not going to be a single person in this country who is not going to face this. If you are a farmer, you will face it. You are a small businessman, you will face it. You are a journalist, you will face it. This is an assault on the idea of India. That is why we are standing here. That is why I have gone to the President. That is why we have signed these forms. We are not allowed to go out. We are not allowed to go out of the AICC office. The police stops us from going out. Why don't you let us go out? Why don't you let me go and tour in the States? See what happens. Every single farmer of this country, every single laborer of this country stand up. But you have police. You have to go out, arrest yourself. You have to go out and arrest yourself. You have to give us a couple of AICC. And then you say that everything is okay. And the Prime Minister needs to realize that there is a limit to this. You have to do a little bit. You have to do a couple of 2-3 people's help to do a little bit. You can do it. But what kind of conduct is Narendra Modi. कर रहे हैं मैं फिर से दोरा ना हूं हिंदुस्तान के किसी भी युगा को रोजगार नहीं में लेगा हूं सारे चोटे बिजनस सारे मिडल साइज बिजनस खतम हो जाएंगे और दूसरी बात याद रखिए जिस चीज को आप सब भूल गए हैं चाइना बॉर्डर पर बैठा है चाइना ने हिंदुस्तान की हजारों किलोमेटर जमीन चीन ली है प्रधान मंत्री उनके बारे में क्यों नहीं कहते हैं उसके बारे में चुप क्यों हैं तो मेरा कहना है कि पूरा का पूरा कॉंबिनेशन बन रहा है एक तरफ आप अपने सिस्टम को तोड़ रहे हो आप अपने लोगों को लड़ा रहे हो आप अपने किसान को मार रहे हो मजदूर को मार रहे हो और दूसरी तरफ भार से फोर्स देख रही है कि कह रहे हैं कि बहुत अच्छा है न देखिये क्या हो रहा है और मैं आपको भी कह रहा हूं प्रेस वालों को भी कह görün collabor हूं अखमज़ता हूं कि आपको सैलरी मिलती है और आपके लिए बहुत मिश्किल है इसलिए आप नहीं कहें पाते हैं यो क्या बगर आपके देश को हमारे बहुत जबर्दस नुक्सानों होने वाला है बहुत डीनजरस नात्रें चल रहा ह। इज्ञेश के बात कर रहे हो कि कौन सी के बात कर रहे हो डिमॉक्रिसी यह मतलब कौन से देश की बात कर रहे हो इंडिया की बात कर रहे हो इंडिया में कोई दिमोक्रासी नहीं है डिमोक्रासी इंडिया में यह मतलब आपके इमेजिनेशन में हो सकती है तो आप जानते हो कि आपके फादर ने इंवेस्मेंट किया या नहीं अरे मैं आप से पूछ रहा हूं आप देश की आप देश की महि इस घंटा इंवेस्मेंट करते हैं और उदार इंवेस्मेंट कहीं और जाता है रिटर्न कहीं और जाता है थांक्यू